हेलो एवरीवन, देखिए अब Chapter 7 स्टार्ट करेंगे हम, system of particles and rotational motion. देखो System of Particles का मतलब क्या है, जैसे मान लो आपको पता है कि जैसे एक पार्टिकल मूव कर रहा है तो ये तो हम मूवमेंट ऑफ पार्टिकल की बात करते हैं, ठीक है। अब मान लो एक पूरी बॉडी है, ठीक है, ये कोई पूरी बॉडी है, इसमें क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स होंगे बहुत सारे, ठीक है। तो पूरी बॉडी की जब हम बात कर रहे हैं तो मतलब क्या है, इन सभी पार्टिकल्स की बात हो रही है। तो ये क्या हो जाता है हमारा System of Particles. एक पूरी बॉडी में जितने भी पार्टिकल हैं उनको क्या बोलते हैं हम, System of Particles. यानी कि एक जो पूरी बॉडी है ये क्या है, सिस्टम है, और इसमें जो पार्टिकल्स हैं तभी हमने क्या बोला, System of Particles. तो System of Particles का मतलब क्या है, एक पूरी बॉडी। समझ रहे हो ना बात को, एक सिंगल पार्टिकल की बात हो रही है और एक पूरी बॉडी की बात हो रही है। तो जब हम पूरी बॉडी की बात करते हैं तो उसका मतलब क्या है, System of Particles, because एक पूरी बॉडी में कई सारे पार्टिकल्स होंगे और उसको हम क्या बोलते हैं, System of Particles. पूरे सिस्टम के जितने पार्टिकल्स हैं यानी कि पूरी बॉडी में जितने पार्टिकल्स हैं, तो यानी कि System of Particles का मतलब क्या है, एक पूरी बॉडी की बात हो रही है, ठीक है। Rotational Motion क्या होता है, Rotational Motion आपको पता ही है कि जो अपने एक्सिस पे ही मूवमेंट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, Rotational Motion. जैसे आपका फैन मूव करता है, एक एक्सिस पे ही मूवमेंट हो रही है, that is a rotational motion. वैसे हम ये डिटेल में करेंगे, Motion वगैरह के बारे में बात करेंगे कितने टाइप्स के हैं, ठीक है। अब बात करते हैं मेन की centre of mass क्या होता है। देखो centre of mass का मतलब क्या है, जैसे मान लो ये मेरे पास ये फोन है, ठीक है। अब इसका centre of mass कहाँ होगा, ये चीज है, centre of mass कहाँ होगा इसका। तो देखो मैं क्या करूंगा, अपनी इस फिंगर से लोकेट करने की कोशिश करूंगा कि इसका centre of mass कहाँ होगा। जैसे मान लो ये मुझे मिल गया इसका centre of mass, क्योंकि ये मेरी एक फिंगर पे देख लो, पूरे की पूरी एक फिंगर पे पूरा फोन मेरा स्टेबल हो गया, ठीक है। ये देखो स्टेबल हो गया एक पूरी फिंगर पे। अभी देखो कहाँ पर लगा हुआ है, ये यहाँ पर, यानी कि इसका जो centre of mass है वो कहाँ है, इस पॉइंट पे है। क्लियर क्लियर है इतनी बात। अब इसका तो हमें बड़ा ईजिली पता चल गया, ठीक है। ऐसे ही कई सारे ऑब्जेक्ट होंगे जिनका centre of mass हमें पता करना है। तो कहानी क्या है centre of mass की, कि जहां पर इस पूरे ऑब्जेक्ट का या इस पूरी बॉडी का जो मास है वो कंसंट्रेटेड है, क्योंकि उस पॉइंट पे फोर्स लगाने से क्या हो रहा है, ये देख लो यहां पर स्टेबल हो रहा है उसके centre of mass पे। क्लियर है इतनी बात। तो जहां पर स्टेबल हो जाए वो पॉइंट क्या है, हमारा centre of mass है, यानी कि इस पूरे बॉडी का जो मास है वो कंसंट्रेटेड कहाँ है, इसके सेंटर पर। तो यही बोला हमने क्या, centre of mass. Clear है। तो यही डेफिनेशन है कि it is that point of the body where the whole mass of the body is supposed to be concentrated, कि जहां पर पूरी बॉडी का मास कंसंट्रेटेड होता है वो क्या है, हमारा centre of mass है। अब ये जरूरी नहीं है कि इसके मिडल में ही होगा, ठीक है, ये तो एक कैसा है यूनिफॉर्म, इसका तो सेंटर में ही होगा, ठीक है। लेकिन कई ऑब्जेक्ट जो होंगे आपके यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, तो वहां पर क्या होगा वो चीज है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या है, देखो कुछ फॉर्मूलेज दिए हैं centre of mass निकालने के, क्लियर। तो वो देखो कैसे, जैसे मान लो आपको पता है ये वाला वाई एक्सिस हो गया और ये हमारा क्या है, एक्स एक्सिस है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं, दो ऑब्जेक्ट हैं, एक ये रहा और एक ये रहा। इसका मास कितना मान लिया हमने, m1 है, और इसका मास कितना मान लिया, m2 है, ठीक है। अब ओरिजिन से इनके जो पोजीशन है वो हमने बोल दिया ये वाली क्या है, r1 vector है, और इसकी पोजीशन जो है वो कितनी है, Are to vector है। क्लियर है, समझ रहे हो। और इनका जो हमने लाइन ज्वाइन करी है, इनका हमने कहा कि सेंटर ऑफ mass मान लो यहाँ पर कहीं मिल रहा है, ठीक है। तो सेंटर ऑफ mass अगर हमने कहा कि यहाँ पर मिल रहा है तो ये इसका हो गया क्या, पोजीशन वेक्टर किसका, सेंटर ऑफ mass का, जिसको मैं आर वेक्टर से लिख देता हूँ कैपिटल वाले से, ठीक है। और ये सी एम भी लिख देता हूँ कि यानी कि ये क्या है, पोजीशन वेक्टर है सेंटर ऑफ mass का। क्लियर है। तो अब हमें जो मेन बात क्या है वो यही है कि दो मास दिए हुए हैं, इनका सेंटर ऑफ mass निकालना है, तो उसकी पोजीशन हमें निकालनी है। क्लियर। अब जैसे ये पोजीशन वेक्टर है आर सी एम हमारे पास, ये कैसे निकलेगा, देखो आर वेक्टर और ये सी एम यानी कि सेंटर ऑफ mass, ये कैसे निकलता है हमारा, देखो M one R one vector plus में M two R two vector, अगर हम दो पार्टिकल की बात करें और नीचे आएगा एम वन प्लस में एम टू, इस तरीके से निकलता है कि या तो आप आर वन वेक्टर निकाल लो, पहले are to vector निकाल लो, ठीक है, फिर एम वन से यहाँ मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे, नीचे M one plus M two हो जाएगा, तो ये पोजीशन वेक्टर आ जाएगा किसका, सेंटर ऑफ mass का। क्लियर है। अब वैसे आप सोचो अगर ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है, अगर हम कोऑर्डिनेट सिस्टम की बात करें in Cartesian coordinate system, coordinate system की अगर हम बात करें तब क्या होगी कहानी। देखो अगर हम कोऑर्डिनेट सिस्टम की बात कर रहे हैं तो ये ओरिजिन है, ये ऑब्वियस बात है जीरो कोमा जीरो होगा। यहाँ ये जो आर वन वेक्टर है और ये है एम वन हमारा, ठीक है, तो इसकी कुछ पोजीशन होगी किसी एक्स में और वाई में, तो ये हमारा हो गया एक्स और वाई, यानी कि एक्स वन और ये वाई वन, समझ रहे हो ना। एक्स की भी कुछ होगी पोजीशन और वाई की भी कुछ होगी। क्लियर है इतनी बात। एक्स की कैसे होगी, देखो यहाँ से ये वाली मान लो ये टू है तो ये टू पे हो गया, और ये वाला हमारा, ये वाला तो हो गया जैसे टू पे, ठीक है, और ये y वाला हमारा है यहाँ मान लो फाइव पे, तो टू कोमा फाइव हो जाएगा, समझ रहे हो। ये है टू मान लो और ये है फाइव है, तो ये टू कोमा फाइव नहीं हो गया कोऑर्डिनेट सिस्टम में। एम वन की प्रॉपर पोजीशन क्या है वो ये है। ऐसी एम टू की भी होगी एक्स और वाई में, जिसको मैंने मान लिया ये एक्स टू होगा और ये वाई टू होगा। तो ऑब्वियस ही बात है, अब ये जो सेंटर ऑफ mass है जिसको हमने पहले पोजीशन वेक्टर से लिखा था, अब इसकी भी तो कुछ कोऑर्डिनेट ही होगा, तो वो कोऑर्डिनेट कैसे निकाल लें अगर हमारे पास m1 भी कोऑर्डिनेट में दिया हुआ है और m2 भी दिया हुआ है, तो सेंटर ऑफ mass भी कोऑर्डिनेट में निकलेगा। तो मान लो इसका हम कहें एक्स एक्सिस कैसे निकलेगा, x of centre of mass वो कैसे निकलेगा। अब देखो पहले हमने r1 लिखा था, अब इसमें क्या आएगा, अगर एक्स के अलोंग निकाल रहे हैं तो x1 आएगा प्लस में m2 x2 आ जाएगा ये वाला, और नीचे क्या आएगा m1 plus में m2 आ जाएगा। इसी तरीके से अगर हम y का निकाल रहे हैं, ठीक है, y का अगर हम निकाल रहे हैं y axis इसका, क्योंकि ये हमारा क्या आ रहा है यहाँ पर, ये XCM और एक YCM, ये होगी ना इसकी पोजीशन सेंटर ऑफ mass की, तो वो हम निकाल रहे हैं। तो यहाँ से क्या आ जाएगा वो M1 Y1 plus में M2 Y2 upon में M1 plus में M2। अब मान लो अगर ये जेड एक्सिस में भी होता, ठीक है, मान लो थ्री डी सिस्टम होता तो जेड में भी निकल जाता हमारे पास। कैसे निकलता ये M1 Z1 plus में M2 Z2 upon में M1 plus में M2। बताओ इतनी बात क्लियर है या नहीं है, बताओ, सिंपल सी बात है ये तो।
क्योंकि हम एक्चुअली यहाँ पर अब क्या करें, पोजीशन की बात करें। और वैसे भी देखो ना आर वन जो होता है, जैसे ये आर वन वेक्टर ही है आपका, ये किसमें होता है, एक्स आई कैप प्लस में वाई जे कैप प्लस में जेड के कैप, इसी में होता है। अगर थ्री डी सिस्टम में लें, टू डी में लें तो एक्स और वाई ही होगा, और ये वन है तो ये वन, ये भी वन आपका, ये भी वन आपका। तो वही चीज़ की है हमने, जब यहाँ आर वन की जगह लिखा तो एक्स के अलोंग कर रहे हैं तो उसका एक्स वन लिया, और are to में भी क्या होगा, अगर are to vector की भी बात करें तो वो भी क्या होगा, X two I cap plus में Y two J cap plus में जेड टू के कैप, ये तो पता ही आपको unit वेक्टर होते हैं आई जे के। तो are to में क्या ले लिया एक्स के लिए, एक्स टू ले लिया। ऐसी वाई की जब बात हुई तो आर वन में से वाई वन लिया और are to का हमने क्या लिया यहाँ से वाई टू लिया। समझ रहे हो या नहीं बताओ? आर वन में से वाई वन और are to में से वाई टू लिया। ऐसे जेड की जब अगर हम बात करें, अगर मान लो ये तो हमने टू डी का बनाया, अगर जेड एक्सिस भी होता हमारे पास उसमें होता तो फिर किस तरीके से होता बताओ? तो जेड के अलॉन्ग भी होता तो यहाँ पर जेड वन होता और जेड टू आ जाता। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ? तो इस तरीके से हमारे ये कोऑर्डिनेट सिस्टम निकल जाते हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें तो अब ये जो हमारे पास आर सी एम आ रहा है, ठीक है, ये कितना आ रहा है हमारे पास, इसका जो आएगा वो कितना आएगा सेंटर ऑफ मास में, एक्स सी एम और वाई सी एम आता है। इस तरीके से हम बात कर सकते हैं। क्लियर है कोऑर्डिनेट में वैल्यूज तो पता ही होंगी इसकी, हम जैसे यहाँ पर क्वेश्चन भी करेंगे अभी आपको समझ में आ जाएगा। बताओ कोई दिक्कत इसमें? ठीक है, अब मेन कहानी पे आते हैं। जैसे अगर देखो हमारे पास if M one equal to M two equal to M, अगर इक्वल मास होते ये वाले दोनों इक्वल मास होते तब यहाँ पर क्या बनती है, देखो आर सी एम क्या आ जाता है हमारे पास, जल्दी से बताओ जरा। एम आर वन प्लस में एम आर टू अपॉन में वेक्टर में वेक्टर में और ये एम प्लस में एम, तो ये देखो इधर से क्या आ जाता है, एम कॉमन आता, आर वन प्लस में are to vector बन जाता इधर, और इधर से क्या बन जाता हमारा टू एम, तो ये एम से एम कट जाता, क्या आ रहा है आर वन वेक्टर प्लस में आर टू वेक्टर अपॉन में। तो इसका मतलब क्या था, जैसे मान लो ये एम वन है और ये वाला हमारा एम टू है, और ये मास क्या है, ये भी एम के इक्वल है, ये भी एम के इक्वल है, तो इसका मतलब क्या है कि जो सेंटर ऑफ मास होगा वो बिल्कुल इसके सेंटर में होगा, इन दोनों के। अगर इक्वल मास है तो उनका सेंटर ऑफ मास हमेशा कहाँ बनेगा, उसके सेंटर में बनेगा, जो भी लाइन उनको ज्वाइन करती है उसके सेंटर में बनेगा। ये बात क्लियर होनी चाहिए आपको, ठीक है। अब इसमें ये बात आती है कि मान लो अगर ज़्यादा मास हो, अगर ज़्यादा मास हो एक साइड, मान लो इधर है थ्री के जी और इधर है वन के जी, तो ऑटोमेटिकली सेंटर ऑफ मास वहाँ शिफ्ट होगा जहाँ ज़्यादा मास है। तो इधर थ्री के जी है तो शिफ्ट ये इधर हो जाएगा, समझ रहे हो इतनी बात। जैसे इसका एग्जाम्पल बेस्ट क्या है, आप एक डंडा लो, ठीक है, यहाँ पर एक मास वन के जी का ले लो और यहाँ पर एक मास वन के जी का ऐसे बांध दो, तो आप उसको बीच में से उठाओगे ना बिल्कुल, तो बिल्कुल स्टेबल उठेगा वो, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर आपने वेट बांध दिया अब कितना थ्री के जी का और इधर वन के जी का, तो आप सेंटर से उठाओगे ना अगर, तो ये चीज़ नीचे जाएगी।
समझ रहे हो? मतलब क्या होगा आपका जो ये वाली चीज़ है ऊपर हो जाएगी जब यहाँ से उठाओगे आप, और ये चीज़ नीचे जाएगी, ठीक है। तो उसके लिए क्या होगा, थोड़ा सा इधर से पकड़ोगे ना आप तब ये स्टेबल रहेगा। तो यानी कि centre of mass अब कहाँ शिफ्ट हो गया, जहाँ पर मास ज़्यादा है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ? ऐसे ही हम इसमें कर सकते हैं, अगर इक्वल मास है तो X C M Y C M Z C M क्या हो जाएगा, ये एम एम हो जाएगा। देखो अगर मैं एक्स सी एम की बात करूँ, अगर इक्वल मास हो जाए तो एम एक्स वन प्लस में एम एक्स टू अपॉन में एम प्लस में एम कितना आ जाएगा, ये एम कॉमन लेंगे जैसे एक्स वन प्लस में एक्स टू अपॉन में कितना आ जाएगा टू एम। तो देख लो ये भी इससे कट रहा है, तो एक्स वन प्लस में एक्स टू अपॉन में एम आ रहा है। ऐसे ही वाई सी एम कितना आ जाएगा, Y one plus Y two by M sorry two, और जेड सी एम कितना आ जाएगा, Z one plus Z two by two. Clear है? तो एक तरह से अगर आप ये देखो ना, एक तरह से ये एवरेज ही है, किसकी है, पोजीशन वेक्टर्स की एवरेज है, ठीक है। अगर हम यहाँ से बात करें ना, जैसे ये वाली, तो ये एम वन है और ये पोजीशन वेक्टर्स हैं, तो इसको हम क्या बोल देते हैं, एक तरह से एवरेज ही है ये एक तरह से, ठीक है। तो इसको हम क्या बोल देते हैं, वेटेड एवरेज। क्या बोल देते हैं, वेटेड, क्योंकि मास से मल्टीप्लाई हो रही है, weighted average of the position vectors क्या है हमारा, centre of mass होता है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, कोई दिक्कत? अभी जैसे हमने ये तो दो के लिए बात करी थी, ठीक है। अगर ऐसे ही एन नंबर हो जाए तो एन नंबर के लिए बताओ क्या हो जाएगा, R C M, R C M बताओ एन नंबर्स के लिए क्या हो जाएगा, M one R one vector plus में M two R two vector up to so on कितना, एम एन आर एन, ऐसे लिखेंगे। और नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास, एम वन प्लस में M two up to M N आ जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, समझ में आ रही है बात? सिंपल सी कहानी है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। ऐसी एन नंबर अगर हम एक्स कोऑर्डिनेट की बात करें तो उसमें एक्स सी एम क्या आ जाएगा हमारे पास, तो बिल्कुल easy है, M one X one plus में M two X two upon so on M N X N upon में एम वन प्लस में M two up to M N. इसी तरीके से वाई सी एम और जेड सी एम भी आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। अब इसको हमें अगर लिखना है समेशन में, ये वाला जो आर सी एम है ये हम कैसे लिख सकते हैं, देखो समेशन में I is equal to में वन टू एन, यहाँ लिख सकते हैं हम एम आई आर आई और अपॉन में क्या आ सकता है हमारे पास, ये समेशन ऑफ एम, ये पूरा का पूरा मास जो है हमारा टोटल मास है, तो हम इसको टोटल एम लिख सकते हैं। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ? सिंपल एम भी लिख सकते हैं, अभी जगह नहीं है यहाँ पर, नहीं तो नीचे आप क्या लिख सकते हो, समेशन ऑफ एम आई और आई की वैल्यू किस में चल रही है, वन टू एन चल रही है। इस तरीके से आप लिख सकते हो। देखो मेन कहानी क्या है इसमें, मेन फॉर्मूले जो आपको याद रखने हैं वो ये वाले रखने हैं, ये वाला, ये वाला, ठीक है, इसी से ही ये बना, इसी से ही ये बना, ठीक है, और इसी से ही आपका ये जेड वाला भी बना। तो यही यूज़ होने वाले हैं। तो देखो जरा कैसे यूज़ होंगे वो देखो जरा। अब जैसे मान लो ये क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है, इसमें हमें क्या निकालना है, centre of mass निकालना है, और ये एक स्क्वायर है। क्यों है स्क्वायर? क्योंकि देखो ये वन मीटर है, ये भी वन मीटर, ये भी वन मीटर, वन मीटर, ये भी एक स्क्वायर ही है, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको ना एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे ले दो, और वो कैसे लेना है आपको, इसका एक पॉइंट जो है वो ओरिजिन पे ले लो, ये वाला ओरिजिन पे ले लिया ताकि यहाँ से इसके कोऑर्डिनेट बन जाए। देखो ये वाई एक्सिस ले लिया मैंने, ये वाला एक्स एक्सिस ले लिया, समझ रहे हो। अब इसका जो ये वाला कोऑर्डिनेट है ये क्या बन जाएगा, जीरो कॉमा जीरो, ओरिजिन पे ले लिया ना ये। अब देखो यहाँ से देखो ये वाले के क्या कोऑर्डिनेट बनेंगे, इसके कोऑर्डिनेट क्या बनेंगे, देखो एक्स कहाँ से जा रहा है, वन मीटर पे जा रहा है, वन कॉमा, और वाई का तो कुछ है ही नहीं इसमें, एक्स का है सिर्फ वन, तो वाई का है जीरो, ये हो गया कोऑर्डिनेट। ऐसे इसका ले लो, अब यहाँ से देखो जरा, ये एक्स का कितना है, ये वन है, समझ रहे हो, एक्स का कितना है, ये वन है हमारे पास, देख लो ये वन की दूरी है यहाँ पर भी, ठीक है, तो ये वन आ गया एक्स का। वाई देखो ऊपर कितना जा रहा है, वाई भी वन ही जा रहा है ऊपर, तो ये वन आ गया। आता है ना ये बनाना कोऑर्डिनेट सिस्टम, कोऑर्डिनेट्स तो लिखने आने चाहिए आपको इस तरीके से, बिल्कुल easy है। अब यहाँ पर देखो जरा, इस पोजीशन पे अगर हम देखें, यहाँ वाली ये जो पोजीशन है, इसमें बताओ आप, अगर ये वाई एक्सिस है तो ऑब्वियसली बात है एक्स जीरो होता है इसमें, ठीक है ना, ये तो पता है ना वाई एक्सिस पे एक्स जीरो होता है और एक्स एक्सिस पे वाई जीरो होता है, जैसे वाई जीरो था हमारा, तो ये वाई एक्सिस है तो एक्स जीरो और वाई कितना है इसमें देख लो, ये वन मीटर है तो वन है। ये फोर मत लिख देना, ये तो क्या है हमारे पास इनकी मासिस के बताए हुए हैं वैल्यू कितनी है, वन के जी है, यहाँ टू के जी है, यहाँ थ्री के जी है, यहाँ फोर के जी है। अब कईयों के मन में आता है कि इसमें सेंटर ऑफ मास हमें निकालना है, समझ रहे हो, इसमें क्या निकालना है हमें, सेंटर ऑफ मास निकालना है, तो बिल्कुल बीच में ले लेंगे, नहीं लेंगे। ये वेट देख लो ना, अलग अलग है, अगर वेट सेम होता one K G one K G one K G one K G, फिर इसका सेंटर ही होता, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं थी, वो हम बिल्कुल आसानी से निकाल देते हैं कि इधर से वन बाई टू और इधर से भी वन बाई टू, तो one by two comma one by two आ जाता है इसका सेंटर ऑफ मास की पोजीशन, समझ रहे हो। लेकिन यहाँ मासिस अलग अलग है। अब खुद सोचो ना, एक प्लेट है मान लो, एक प्लेट पे यहाँ वन के जी है, यहाँ टू के जी, यहाँ थ्री के जी, यहाँ फोर के जी है। अब उसका सेंटर ऑफ मास बिल्कुल सेंटर में थोड़ी होगा, कहीं ना कहीं और होगा, क्योंकि मासिस अलग अलग हैं, तो उसे अगर प्लेट को अब स्टेबल करना है तो उसका सेंटर ऑफ मास ढूंढना पड़ेगा। वो कैसे ढूंढेंगे यहाँ पर देखो, समझ आ रही है बात की कैसे कर रहे हैं हम बात को, तो सिंपल है देखो। अब हम क्या करेंगे इसमें, ऑब्वियसली बात है एक्स और वाई कोऑर्डिनेट ही हैं, तो सेंटर ऑफ मास यहाँ पर कहीं आएगा, तो सबसे पहले हम एक्स सी एम निकालते हैं। एक्स सी एम का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, जल्दी से बताओ, M one X one plus में M two X two plus में M three X three plus में एम फोर एक्स फोर। अब चार मास है ना इसमें, तो ऑब्वियस ही बात है ये हमने क्या ले लिया, मान लो ये हमारा एम वन हो गया, ये वाला एम टू हो गया, ये वाला एम थ्री हो गया और ये वाला हमारा एम फोर हो गया, ठीक है। चार मास हैं तो चार के लिए लिखेंगे, जैसे यहाँ पर दो के लिए बताया था मैंने, तो यहाँ चार हैं तो चार के लिए लिखेंगे। अब क्लियर है। और नीचे क्या लिखेंगे जल्दी से बताओ, एम वन प्लस में एम टू प्लस में एम थ्री प्लस में एम फोर। तो देखो अब easy है, एम वन कितना है, वन है, एक्स वन ये होगा हमारा, वाई वन ये होगा, ठीक है, ये वाला एक्स टू होगा, ये वाई टू होगा, ये हमारा एक्स थ्री होगा, ये वाई थ्री होगा, समझ रहे हो। और ये वाला हमारा क्या होगा, इधर एक्स फोर होगा और वाई फोर होगा, ठीक है। तो एम वन कितना है, वन है, और एक्स वन कितना है, जीरो है, प्लस में एम टू है कितना हमारे पास, टू, और एक्स टू कितना है, वन है, एम थ्री कितना है, थ्री है, और एक्स थ्री कितना है, वन है, एम फोर कितना है हमारे पास, फोर है, और एक्स फोर कितना है, जीरो है। देखो लिखने से क्या फ़ायदा है, ईजिली आप पुट कर सकते हो फॉर्मूले में। उसके बाद देख लो ये टोटल मास कितना था, ये वन प्लस में टू प्लस में थ्री प्लस में फोर। देखो one into zero zero, two into one two, three into one three and four into zero is zero. और ये कितना आ रहा है, सेवन एट नाइन और वन कितना आ गया, टेन। कितना आ रहा है ये, five by ten, five by ten मतलब कितना हो रहा है ये, वन बाई टू हो रहा है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, कोई दिक्कत इसमें?
कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसी तरीके से मैं वाई सी एम निकाल सकता हूँ इसका। वाई सी एम के लिए देखो अब मैं फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट करूँगा। देखो एम वन, एम वन कितना है हमारा वन है और वाई वन कितना है जीरो है। फिर एम टू लिखो टू और वाई टू लिखो कितना है जीरो है। फिर एम थ्री लिखो थ्री है और वाई थ्री क्या है वन है। फिर एम फोर लिखो फोर है और जो हमारा वाई फोर है वो कितना है वन है। Clear? M one Y one, M two Y two, M three Y three, M four Y four, Y four कितना है वन है, यहाँ से देख लो। क्लियर है? और नीचे टोटल मास कितना है हमारे पास टेन है। तो देखो ये जीरो, ये जीरो, ये थ्री और ये कितना फोर और ये टेन, कितना आ रहा है ये सेवन बाय टेन। तो जो हमारे पास जो कोऑर्डिनेट्स आए हैं सेंटर ऑफ मास के, वो क्या आए हैं हमारे पास देखो X C M comma Y C M क्या आए हैं वो वन बाई टू कोमा में सेवन बाई टेन आया है। क्या इतनी बात क्लियर है? तो अब देख लो ये आप, आपको समझ में आ जाएगा। देखो वन बाई टू कहाँ आ रहा होगा एक्स का, एक्स का वन बाई टू यहाँ आएगा, ठीक है। अब वाई, वाई है, वाई, वाई सेवन बाई टेन है तो यानी कि जीरो पॉइंट सेवन है। तो जीरो पॉइंट सेवन कहाँ आ रहा होगा, सोचने की बात है। देखो वन बाई टू इधर है, ठीक है, और इसका जीरो पॉइंट सेवन वन के आसपास होगा इधर, ठीक है, यहाँ पर मान लो। तो ये वन बाई टू क्योंकि टोटल वन है तो इसका आधा वन बाई टू, और ये पूरा वन है इसका पॉइंट सेवन यहाँ आ रहा होगा। तो अगर यहाँ देखें हम तो यहाँ पर कहीं इसका सेंटर ऑफ मास आएगा। क्या इतनी बात क्लियर है? जिसका कोऑर्डिनेट कितना है हमारा one by two comma seven by ten है। क्या बताओ बात समझ में आई है? तो ये देख रहे हो आप, जहाँ मास ज़्यादा है उस तरफ सेंटर ऑफ मास शिफ्ट हो रहा है, ये नहीं कि बीच में ही आ रहा है। इधर थ्री के जी, इधर फोर के जी है, इधर वन है, इधर टू है, तो ज़्यादा इस तरफ है तो इस तरफ सेंटर ऑफ मास शिफ्ट हो गया। बताओ समझ में आया? अभी क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, क्या है क्वेश्चन यही है जैसे कि ये बनाया है हमने, सिर्फ और सिर्फ मैं क्या कर रहा हूँ इसमें, इन इसमें जैसे वन मीटर का था ना, इसमें मैं कह रहा हूँ ये फाइव मीटर है, ये भी फाइव मीटर है, ये भी फाइव मीटर है और ये भी फाइव मीटर है। ये वन के जी का है और यहाँ पर टू के जी का है मास, यहाँ थ्री के जी का है और यहाँ फोर के जी का है। मास मैंने सेम ही लिए हैं जो ऊपर थे, लेकिन मैंने दूरी अलग अलग कर दी है, फाइव, ये फाइव, ये फाइव, ये फाइव। पहले क्या थी क्वेश्चन में वन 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 वन, उसकी वजह से अब कोऑर्डिनेट चेंज होंगे। आप कोऑर्डिनेट्स लिखोगे इनके सभी के और फिर मुझे एक्स सी एम और वाई सी एम क्या करोगे कमेंट में लिखोगे कि क्या है, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क है, ये आप करो, ठीक है। बाकी क्वेश्चंस मैं आगे कराता हूँ नेक्स्ट वीडियो में आपको अलग तरीके के। क्लियर? बताओ समझ में आया सेंटर ऑफ मास है क्या? बिल्कुल easy है। सेंटर ऑफ मास में हमें सिर्फ और सिर्फ क्या यहाँ पता करना है, अभी जो टॉपिक में हमें बात की है वो क्या की है कि जो पोजीशन है सेंटर ऑफ मास की वो कैसे निकलती है, उसके लिए ये फॉर्मूले हैं हमारे पास। क्लियर है? Okay, thank you.